अभी जो दर्शकों को हम जानकारियां दे रहे थे उसमें एक कमांडेंट सेना के जिनकी तरफ से कहा जा रहा था कि हम कोशिश करेंगे कि आज जल्द से जल्द मजदूरों को सुरक्षित बाहर निकाल लिया जाए, तो कुछ जानकारी मिल पा रही है, टारगेट क्या रखा गया है, कब तक सुरक्षित बाहर निकालने की कोशिशें की जा रही हैं मजदूरों को? दीपक
देखिए रोमाना, लगातार कोशिश तो चली रही है और पूरी रात भर Rescue Operation चला है और 30 घंटे से ज़्यादा का वक्त हो चला है जैसा आपने भी बताया। लेकिन सबसे बड़ी मुसीबत जो इस पूरे टनल में लोगों को निकालने में जो सामने आ रही है वो ये है कि जैसे ही जो मलबा आप हटाते हैं मशीनों के ज़रिए, ऊपर से जो टनल का जो ऊपरी हिस्सा है वो इतना कमज़ोर हो चुका है कि वो मलबा तुरंत दोबारा नीचे आ जाता है, जिसकी वजह से क्या होता है कि जितना आप रास्ता मेहनत करके इतना समय लगाकर उसको खोलने की कोशिश करते हैं वो तुरंत फिर ब्लॉक हो जाता है। और ऐसे में कई सारे विकल्प भी एक्सपर्ट की तरफ से तलाशे गए। उनकी तरफ से एक विकल्प ये भी तलाशा गया कि जो टनल का हिस्सा है 4.5 किलोमीटर की ये पूरी टनल बनाई जानी थी, जिसमें से करीबन 4 किलोमीटर का स्ट्रेच जो है वो तैयार हो चुका है। तो ऐसे में एक हिस्सा ये भी देखा जा रहा है कि क्या किसी और जगह छेद कर कर किसी और जगह अगर मशीन से काटा जाए टनल के हिस्से को और वहां से क्या लोगों को निकाला जा सकता है, इस पर भी विचार चल रहा है। लेकिन अभी तक की सबसे बड़ी परेशानी यही है कि जो इस पूरे इलाके की बात करें, ये uttarkashi और सिलक्यारा का जो इलाका है ये काफ़ी स्लाइड जोन माना जाता है उत्तराखंड के अगर नज़रिए से आप इसको देखें। हल्की बारिश के बाद और ये तमाम जो पूरा इलाका है वो स्लाइड होना शुरू हो जाता है। तो ऐसे में बताया जा रहा है कि जब ड्रिलिंग की जा रही होगी तो उस दौरान मलबे का काफ़ी ज़्यादा हिस्सा जो है, जो ऊपरी हिस्सा जो है वो नीचे आ गया और यही वजह है कि इतने सारे मजदूर जो है अंदर फंसे हुए हैं और दूसरी छोर की तरफ अभी तक रास्ता खुला नहीं है, तो वहां से निकालने का अभी तक कोई ऑप्शन बचता नहीं है।
जी?
तो ऐसे में ऑप्शन यही तलाशा जा रहा है कि किसी और जरिए से किसी और जगह छेद करके इन मजदूरों को जल्द से जल्द बाहर निकाला जाए।
ठीक है, ठीक है, आप रहिए मेरे साथ, मैं लौटूंगी आपके पास। देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सीएम धामी से जानकारी ली है ये जो हादसा हुआ है सुरंग धंसने का, इस मामले में पूरी जानकारी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को सीएम धामी ने दी है और वो लगातार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को भी इस हादसे को लेकर हर अपडेट दे रहे हैं। साथ ही प्रधानमंत्री ने उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी को हर संभव मदद का केंद्र की तरफ से भरोसा दिलाया है। केंद्रीय एजेंसियों को मदद करने के निर्देश दे दिए गए हैं। खुद उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने सोशल मीडिया एक्स पर लिखा है, लेपचा हिमाचल प्रदेश से लौटते ही आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने फोन के माध्यम से uttarkashi के सिलक्यारा के पास टनल निर्माण के समय मलबा आने की वजह से टनल में फंसे श्रमिकों की स्थिति, राहत एवं बचाव कार्य के संबंध में विस्तृत जानकारी दी। प्रधानमंत्री जी को श्रमिकों को सकुशल बाहर निकालने के लिए संचालित बचाव कार्यों के बारे में विस्तार से जानकारी दी एवं वस्तु स्थिति से अवगत कराया। माननीय प्रधानमंत्री जी ने इस दुर्घटना से निपटने हेतु हर संभव मदद का आश्वासन दिया। भारत सरकार द्वारा केंद्रीय एजेंसियों को राहत और बचाव कार्यों में सहयोग करने हेतु निर्देशित कर दिया गया है।
तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खुद नजर बनाए हुए हैं। मुख्यमंत्री उत्तराखंड के पुष्कर सिंह धामी, उन्होंने खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को इस हादसे से जुड़ी तमाम जानकारियां दी हैं और अब केंद्र पूरी तरीके से मदद करता हुआ, केंद्रीय एजेंसियां मौके पर मौजूद इस ऑपरेशन को अंजाम देती हुई। देखिए, सुरंग के बारे में कुछ जानकारियां अब आप तक पहुंचाते हैं जहां पर यह हादसा हुआ। ये जो सुरंग है जिसमें हादसा हुआ, कुल 4.5 किलोमीटर लंबी ये सुरंग बनाई जा रही है। सुरंग की जो चौड़ाई है वो 14 मीटर बताई जा रही है और अभी तक जो निर्माण का काम है वो 4 किलोमीटर तक सुरंग का काम पूरा कर लिया गया है। जो तस्वीरें भी आप देख रहे हैं ना शुरू में मलबे की, वहां पर आपको सुरंग बनी हुई नजर आ रही है। तो ऐसी 4 किलोमीटर तक काम पूरा कर लिया गया। और कहां पर है ये सुरंग? ये उत्तरकाशी के सिलक्यारा डंडल गांव के बीच में ये 4.5 किलोमीटर लंबी सुरंग जो बनाई जा रही है। ये प्रोजेक्ट की जो डेडलाइन है वो अगले साल मार्च 2024 तब तक इस प्रोजेक्ट को मुकम्मल हो जाना है, मतलब ये सुरंग बनकर तैयार होनी है। और महत्वपूर्ण ये सुरंग इसलिए क्योंकि ये सुरंग कैसी है, ये ऑल वेदर सुरंग है। मतलब जब जोरदार बर्फबारी होती है, तमाम सड़कें जो हैं वो बर्फ की वजह से बंद हो जाती हैं, ऐसे में ये सुरंग जो है वो इन गांवों को जोड़ने का काम करेगी। निर्माण की मंजूरी 2018 में मिल गई थी, मार्च 2024 तक बनकर इसको तैयार होना है। 4.5 किलोमीटर लंबी ये सुरंग, 4 किलोमीटर का काम पूरा हो चुका है और बस वो जो आधा किलोमीटर वाली सुरंग के हिस्से में काम बाकी रह गया था, उसी तरफ ये मजदूर जो काम कर रहे थे और अचानक से ये सुरंग का हिस्सा धंस गया। दीपक रावत हमारे साथ मौजूद हैं, जरा जानते हैं दीपक से। दीपक, तो वो जो दूसरा छोर, मतलब जहां पर ये 4.5 किलोमीटर सुरंग का मुंह खुलना था, एक तरफ से तो हम देख रहे हैं 4 किलोमीटर तक का काम हो गया, अब क्या उस तरफ से कुछ कोशिशें की जा रही है कि दूसरे छोर से कोई तरकीब जुटाई जाए और वहां से मजदूरों तक पहुंचा जाए, क्योंकि शायद उस तरफ से मजदूरों तक पहुंचना नजदीक भी होगा और आसान भी होगा।
जी, जैसा रोमाना मैंने पहले भी बताया कि दूसरा विकल्प ही तलाशा जा रहा है, क्योंकि पहले ये कोशिश की गई, कल रात भर भी यही कोशिश रही कि जिस तरफ से आप एंट्री करते हैं, जहां से सुरंग का हिस्सा बनना शुरू हुआ है, वहां से करीबन 250-300 मीटर के बाद ही ये पूरा मलबा जो है वो नीचे ढह गया। जब ये नाइट शिफ्ट के मजदूर बाहर आ रहे थे और मॉर्निंग शिफ्ट के मजदूर अंदर जा रहे थे, उसी दौरान बीच में का स्ट्रेस ढह गया है। तो अब कोशिश ये की जा रही थी कि इसी मलबे को पहले हटा लिया जाए, क्योंकि वो आसान तरीका था और उसके बाद जो जितने भी मजदूर अंदर की तरफ फंसे हुए उनको बाहर निकाला जा सकता था। लेकिन उस बीच परेशानी ये आई कि जैसे ही जेसीबी मशीन वहां अंदर जाती है, दूसरी मशीन अंदर काम करना शुरू करती है और थोड़ा बहुत भी कंपन उसमें होता है तो जो ऊपरी जो हिस्सा है, जो ढहा है, वो दोबारा ढहना शुरू हो जाता है। तो मलबा जो है फिर नीचे आ जाता है और उसको फिर हटाने में फिर उतना ही समय बर्बाद होता है और उतनी ही मशक्कत करनी पड़ती है।
जी
तो यही वजह है कि दूसरा विकल्प तलाशा जा रहा है दूसरे छोर से, या फिर वो हिस्सा जो कि मजदूर जहां पर फंसे हुए हैं उसके बेहद नजदीक का हिस्सा हो और वहां पर ड्रिल करके वहां पर जो रॉक है उसको काट के एक जगह बनाई जा सके जहां पर एक एक करके बाहर लोगों को निकाला जा सके।
जी
लेकिन इतना आसान नहीं होगा रोमाना, मैं यहाँ पर बता दूं, क्योंकि ये जो रॉक है ये काफी यहाँ पर बहुत हार्ड रॉक मानी जाती है और इतनी आसान नहीं होता इन्हें काटना, बहुत मशक्कत इसमें करनी पड़ सकती है।
बिल्कुल, वाकई में देखिए चुनौती बहुत बड़ी है और चुनौती इस वक्त सबसे बड़ी यही है कि किसी तरीके से वो 40 जिंदगियां, वो 40 मजदूर जो इस टनल में फंसे हुए हैं, उन्हें सुरक्षित बाहर निकाला जाए।
यही वजह है कि समय थोड़ा ज़्यादा।
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर 2:30 पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू, पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। <laughs> इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए ABP live app अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP news आपको रखे आगे।